मेरे साथ में निकाले यूहन्ना उसका 6 अध्याय उसका देखो 4 वचन में क्या लिखा। यहूदियों के फसह का पर्व निकट था। अब यहां पर लिखा हुआ है कि यहूदियों के फसह का पर्व निकट था। एक्चुअल में ये पहले ये परमेश्वर के फसह का पर्व इसको कहते थे, लेकिन यहूदियों ने इसके नाम को चेंज कर दिया क्योंकि बहुत सी परंपरागत बहुत सी झूठी शिक्षाएं आ गई थी और ये यहूदियों का फसह का पर्व कहलाया गया, नहीं तो ये पहले परमेश्वर के फसह का पर्व था। फसह का पर्व का मतलब होता है मेरे प्रियो, जब इजरायली मिस्र के अंदर में मिस्र और फिरौन की गुलामी में थे और दुख उठा रहे थे, तब परमेश्वर ने मिस्रियों को छुटकारा, तब परमेश्वर ने इजरायलियों को मिस्र से और फिरौन से छुटकारा देने के लिए, जिस रात छुटकारा देना था उस रात उस दिन खुदा ने इजरायलियों से कहा था कि तुम सब अपने परिवार, जो इजरायली है, अपना एक एक परिवार समेत तुम मेमना लेना और मेमने का बलि करना और उसको खाना और उसके लहू को तुम अपने दरवाजे पर लगा देना, क्योंकि आज की रात्रि मैं मारने वाले स्वर्गदूत को भेजूंगा, मृत्यु देने वाले स्वर्गदूत को मैं भेजूंगा, दंड देने वाले स्वर्गदूत को भेजूंगा, और जितने घरों में उस मेमने का लहू लगा होगा वो उनके घर पर मृत्यु नहीं आएगी, उनके घर पर दंड नहीं आएगा। परंतु उन घरों को स्वर्गदूत तो छोड़ देगा और जितने घरों में लहू नहीं लगे होंगे वो सारे घरों में स्वर्गदूत मारेगा और मृत्यु आएगी और दंड आएगा और सजा आएगा। और उस रात वो लोग मेमना लेते हैं, मेमने को बलि करते हैं और उसके बाद में उसको पकाकर खाते हैं और उसके लहू को अपने घर के दरवाजे के बाहर में लगा देते हैं और उसके बाद में वो रात को अपने घर में सो जाते हैं। उस रात फिर परमेश्वर का स्वर्गदूत आता है दंड देने के लिए मिस्रियों को, और स्वर्गदूत आता है और पूरे मिस्र के जितने भी घर में हैं सबके पहलौठे को मार देता है। जो पहला, जो बड़ा बच्चा था, पहला बच्चा था, वो सबको मार देता है। ऐसा क्यों किया परमेश्वर ने? क्योंकि फिरौन और जो मिस्री लोग थे वो इजरायली लोगों को छुटकारा नहीं दे रहे थे, उनको जाने नहीं दे रहे थे, और इसलिए परमेश्वर का न्याय आया था मिस्र के ऊपर में। और जैसे ही पहलोटे बच्चे सबके सब मर गए, हाहाकार मच गया, रोना चिल्लाना मच गया। और उसी समय फिरौन और मिस्र के सारे लोग जो थे वो बोल उठे कि तुम चले जाओ, मिस्र छोड़ करके तुम चले जाओ। रातों रात मेरे प्रियो, रातों रात भोर में सारे इजरायली लोग अपना बैग पैक किए और मिस्र से निकल गए कनान देश की ओर। और उस रात खुदावंत ने उनको छुटकारा दिया, लेकिन छुटकारा देने से पहले उन्होंने मेमना बलि किया, उसके मांस को खाया और उसके लहू को दरवाजे पे लगाया। यह छुटकारे का चिन्ह था। मेरे प्रियो, मैं आपको सुसमाचार बताता हूं। सुसमाचार यह है कि आप और मैं, हम भी पाप के बंधन में थे, बीमारी के बंधन में थे, शैतान के बंधन में थे, नाना प्रकार की हम समस्याओं में थे और हमको छुटकारा देने के लिए परमेश्वर ने इस जगत में मेमना भेजा जिसका नाम प्रभु यीशु मसीह था। यूहन्ना यीशु को देखकर कहता, देखो वो परमेश्वर का, देखो वो परमेश्वर का मेमना चला आ रहा है जो जगत के पापों को उठा ले जाता है। और जो प्रभु यीशु मसीह इस पृथ्वी पर आए मेरे प्रियो, मेमना बन करके आए और मानव जाति के पाप के छुटकारे के लिए ही यीशु मसीह क्रूस पर बलिदान हो गए। अपने शरीर को तोड़ा क्रूस पर और वहीं क्रूस पर उसने अपने लहू को बहाया। काहे के लिए? आपके और मेरे पाप क्षमा के लिए। और क्रूस पर उन्होंने अपनी जान दे दी, वो मर गए। काहे के लिए? ताकि आप और मैं ना मरे, परंतु आप और मैं अनंत जीवन को प्राप्त करें। जब प्रभु यीशु मसीह मारे गए, गाड़े गए और तीसरे दिन कब्र में से उनको, जब कब्र में से वो तीसरे दिन जी उठे। बाइबल बताती है जब यीशु मसीह कब्र में से तीसरे दिन जी उठे तो उनके विश्वास करने वाले भी, आप और मैं, हम भी पाप में मर करके नए जन्म के लिए जी उठे, उद्धार के लिए हम भी जी उठे। बाइबल बताती है। और जब प्रभु यीशु मसीह का स्वर्गारोहण हो रहा था और जब प्रभु यीशु मसीह जब बादलों में उठाए जा रहे थे तो बाइबल बताती है इफिसियों की पत्री उसका दूसरा अध्याय में, हम भी प्रभु यीशु मसीह के साथ बादलों में उठाए जा रहे थे। और यीशु मसीह जब परमेश्वर के दाहिनी ओर बैठा तो हम भी यीशु मसीह के दाहिनी ओर जाकर के बैठे। और आपको मैं बता दूं मेरे प्रियो, आज आप और मैं हम स्वर्ग में बैठे हुए हैं यीशु मसीह के दाहिने। आप अभी भी जो बैठे हो ना, ये शैतान का राज्य नहीं है, ये परमेश्वर का राज्य है, ये स्वर्ग राज्य है जहां आप विराजमान हो, जहां आप बैठे हो, आप स्वर्ग में हो। आप वो धन्य लोग हो मेरे प्रियो जिसको खुदा ने चुनकर अपने निकट आने का सौभाग्य प्रदान किया। लेकिन मैं ये बताना चाहता हूं मेरे प्रियो, अगर अभी भी किसी ने प्रभु यीशु पर विश्वास नहीं किया है, आप प्रभु यीशु मसीह पर जैसे ही विश्वास करोगे उसका ये बलिदान आपके जीवन में कार्य करने लग जाएगा। पाप के बंधन टूट जाएंगे आज ही और आपके सारे गुनाह माफ हो जाएंगे आज ही। खुदा आपको अनंत जीवन देकर के आशीषित करेगा। आपके और मेरे लिए जो सबसे बड़ी आशीष है ना, वो अनंत जीवन है। याद रखो, स्वर्ग की प्राप्ति है। यहां की जो भौतिक आशीष है, आर्थिक आशीष है ना, आपको बता दूं, ये 60-70 साल तक आप इसका लाभ उठा सकते हैं, उसके बाद नहीं, उसके बाद आपको शरीर छोड़ना पड़ेगा। आज हमारी जो असली आशीष है वो अनंत जीवन है, वो उद्धार है। और ये कब मिलता है? जब हम प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं तब मिलता है।